हेलो एवरीवन तो गाइस मैं हूं मंजू और मंजू की रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए जीरा राइस की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये इतने टेस्टी बनते हैं कि आपने एक बार बना लिए तो आप बार बार बनाना चाहेंगे, इतने टेस्टी बनते हैं। और देख सकते हैं आप बिल्कुल खिले खिले हमारे चावल बने हैं, बिल्कुल एक एक दाना इसका खिला हुआ है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है ही। आप इस रेसिपी को एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और प्लीज़ फ्रेंड्स मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए, subscribe बटन पर क्लिक करके। जब आप subscribe कर देंगे तो आपको बेल आइकन दिखेगा, बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें। इससे क्या होगा, आपको मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ लिए हैं एक कप चावल। तो मैंने यहाँ इंडिया गेट बासमती वाले चावल लिए हैं। आपके पास जो भी हो, लॉन्ग ग्रेन जो भी हो आपके पास, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक कप चावल को हमें बिल्कुल अच्छे से वॉश करना है, बिल्कुल अच्छे से धोना है। लगभग दो से तीन बार आप इसे बिल्कुल अच्छे से धो लें, बिल्कुल हाथों से रगड़ रगड़ के धोएं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपको अच्छे से वॉश करना है। बिल्कुल लगभग दो से तीन बार आप चावलों को अच्छे से वॉश कर लें। तो फ्रेंड्स इस तरह से चावलों को अच्छे से वॉश करने के बाद आप देख सकते हैं मैंने सारा पानी इसका निकाल लिया है। मैंने लगभग दो से तीन बार इन चावलों को वॉश किया है। तो अब हमें इसमें डालना है पानी लगभग आधा लीटर और इसे पंद्रह मिनट तक हमें सोक करने रखना है, भीगने के लिए रखना है। तो पंद्रह मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं पंद्रह मिनट हो चुके हैं चावलों को भीगते हुए और अच्छे से थोड़े थोड़े फूल भी चुके हैं चावल। तो अब हम पानी निकाल देते हैं इसका। तो सारा पानी मैंने इसका निकाल दिया है। अब हम पैन में इसको डाल देंगे। तो सारे चावल मैंने पैन में डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। तो एक कप चावल के लिए दो कप पानी हम इसमें डालेंगे। तो आप मेज़रमेंट के लिए घर की कोई भी कटोरी सेट कर सकते हैं। उससे एक कप अगर आप चावल लेंगे तो फिर आप दो कटोरी पानी लीजिएगा। तो फिर अब गैस पर इसको चढ़ा देते हैं। तो गैस पर मैंने इसे चढ़ा दिया है। अब इसे ढककर कुक करेंगे हम। तब इसे ढक देते हैं। लगभग दस मिनट तक हमें इसे कुक करना है, जब तक कि पानी इसका सूख ना जाए। एक बार मैं आपको बीच में चेक करके दिखाती हूँ। तो लगभग दो से तीन मिनट बाद मैंने इसे चेक किया तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से बॉईल आ चुका है। इसे ढक देते हैं। बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हमें इसे कुक करना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स लगभग छः से सात मिनट इसको कुक होते हुए हो चुका है। अब इस तरह से फोक की सहायता से देख लें कि इसमें पानी है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं अभी भी इसमें पानी बचा हुआ है हल्का हल्का। तो इसे फिर से हम ढककर रख देते हैं लगभग एक से दो मिनट के लिए। तो टोटल आठ से दस मिनट में ये कुक हो जाएंगे। डिपेंड करेगा आपकी गैस की फ्लेम कितनी है, तो उस हिसाब से आप बीच बीच में इसको चेक करते रहें कि इसमें पानी तो सूख नहीं गया है, चावल आपके लगने नहीं चाहिए नीचे, नहीं तो उनका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं पानी इसका बिल्कुल अच्छे से सूख गया है। गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे निकाल लेते हैं किसी भी प्लेट के अंदर, किसी भी चौड़े बर्तन में आप इसको निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं सारे चावल मैंने इसको निकाल लिए हैं। इसको अच्छे से फैला देते हैं।
ताकि हमारे चावल बिल्कुल खिले खिले बने, बिल्कुल अच्छे से ठंडे होंगे तो बिल्कुल खिले खिले हमारे चावल बनकर तैयार होंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से फैला दिया है। अब इनको ठंडा कर लेते हैं, बिल्कुल ठंडा हमें इसे करना है। तो आप देख सकते हैं दस से पंद्रह मिनट बाद हमारे जो चावल हैं बिल्कुल अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, बिल्कुल खिले खिले चावल हो चुके हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल ठंडे आपको करने हैं तभी आपके चावल खिले खिले बनेंगे। तो अब इसका तड़का लगा लेते हैं। तो तड़का लगाने के लिए मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ लगभग दो बड़ा चम्मच देसी घी। तो जीरा राइस का जो टेस्ट है वो देसी घी में ही आता है, तो देसी घी आप इसमें ऐड करें। तो इसको अच्छे से गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून जीरा। जीरा डालने के बाद मैंने इसमें डाली है दो लौंग, इसी के साथ पाँच से छः मैंने डाले हैं साबुत काली मिर्ची के दाने, एक तेज पत्ता, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप लाइक करें तो ये खड़े मसाले डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। सिर्फ जीरा डालकर भी आप इसको बना सकते हैं, तब भी इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा टेस्टी आने वाला है। तो आप देख सकते हैं मैंने सभी चीज़ों को कुक कर लिया है। जीरे को हमने बिल्कुल भी नहीं जलाना है, बिल्कुल इसे बिल्कुल ब्राउन ही रखना है, ब्लैक नहीं करना है, नहीं तो इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो अब अच्छे से कुक होने के बाद मैंने इसमें डाल दिए हैं चावल। चावल को हमें बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं चावल को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मैंने चावल को जीरे के साथ मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे लास्ट में नमक। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, मैंने वन टीस्पून डाला है। वन टीस्पून इतने चावलों में इनफ होगा। तो आप देख सकते हैं नमक डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से हमें इसे मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड जीरा राइस बनकर रेडी है। तेज़ पत्ता हमने जो डाला था वो मैंने इसमें से निकाल दिया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बिल्कुल खिले खिले हमारे चावल बने हैं और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है ही। आप इसे दाल के साथ, छोले के साथ, राजमा के साथ, जिसके भी साथ सर्व करेंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। या आप ऐसे भी खाएंगे तो भी ये चावल बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चावल बनकर रेडी है, इसे निकाल लिया मैंने एक सर्विंग कढ़ाई में। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल खिले खिले चावल बने हैं। मुझे पता है ये रेसिपी बहुत ज़्यादा सिंपल है, सिंपल होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। आप इस चावल की रेसिपी एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। पसंद आएगी अगर ट्राई करने के बाद तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ऐसी ही नई नई इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my videos. Bye bye.